हिमाचल प्रदेश में प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा बजट तो पेश कर दिया गया है, जिससे सांसद वीरेंद्र कश्यप ने जन हितैषी बताया है और कहा कि बजट में प्रदेश के सभी वर्गों का ख्याल रखा गया है, जिसके चलते प्रदेशवासियों में खुशी की लहर देखने को मिल रही है। उन्होंने कहा कि इस बजट से भाजपा के सभी कार्यकर्ताओं में नए रक्त का संचार हुआ है। उन्होंने बताया कि जहाँ एक और किसानों को सस्ती बिजली मिलेगी, वहीं पशु रखने वाले किसानों को दूध के दाम भी ज्यादा मिलेंगे। सांसद वीरेंद्र कश्यप ने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा बजट जारी करने के उपरांत हिमाचल में जो बजट पास हुआ है, वे सभी वर्गों के लिए हितकारी है, जिसमें किसान, बागवान, कर्मचारी वर्ग, मजदूर वर्ग सभी के लिए कुछ न कुछ जरूर है। और सबसे अहम बात यह है कि प्रदेश सरकार ने किसी पर किसी तरह का कोई नया टैक्स नहीं लगाया है और ना ही टैक्स को बढ़ाया है। उन्होंने कहा कि वहीं पत्रकारों को भी लैपटॉप देने का प्रावधान किया गया है, इसलिए वे इस बजट को संतुलित बजट भी मानते हैं और प्रदेश के मुख्यमंत्री को सफल बजट के लिए बधाई देते हैं।
आज हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी के द्वारा 2019-20 के लिए जो बजट पेश किया गया है, वो बहुत सराहनीय है। किसानों के हित में है, युवाओं के हित में है, मजदूरों के हित में है, कर्मचारियों के हित में है, महिलाओं के हित में है। कह सकते हैं कि ओवरऑल सभी वर्गों का ध्यान में रखते हुए आ, उनके आगे बढ़ने के लिए जो है वो इसमें विभिन्न योजनाएँ जो है वो लाई गई है। मुख्यतः मैं कहना चाहता हूँ कि एक तो किसानों को जो है वो बिजली जो पचहत्तर पैसे प्रति यूनिट दी जाती थी, अब वो पचास पैसे के हिसाब से होगी। दूध की कीमत जो है वो दो रुपये प्रति लीटर और बढ़ाई गई है। और यही नहीं है, इसके साथ साथ कर्मचारियों के लिए भी इसमें काफ़ी जो है वो प्रावधान किया गया है। और सबसे बड़ी बात है कि बजट में कोई भी टैक्स का प्रावधान नहीं किया गया है। टैक्स फ्री जो है बजट जो है वो इस बार ये रखा गया है। इसके साथ साथ ही मजदूरों की दिहाड़ी दो सौ पच्चीस रुपये से बढ़ाकर जो है दो सौ पचास रुपये की गई है। ये भी एक बहुत ही अच्छी बात जो है वो आ, की गई है। हर एक जो एक्रीडिटेड हमारे मीडिया पर्सनस हैं उनको लैपटॉप देकर अन्य सुविधाएँ से लैस करने का जो है प्रयास किया गया। ओवरऑल कहा जा सकता है कि अच्छा बजट है, बेहतरीन बजट है, ग्रोइंग बजट है, विकास युक्त जो है वो बजट है।